हेलो गुड मॉर्निंग गाइस, कैसे हैं आप सब लोग? हम सब भी बहुत बढ़िया हैं। तो आज मैं कर रही हूँ अपने किचन को क्लीन और किचन क्लीनिंग बोलने के लिए बहुत आसान वर्ड है, बट जब इसको करने बैठो ना तो सच मानो सबसे बड़ा टास्क होता है किचन को क्लीन करना। और ऊपर से अगर गर्मियों का मौसम हो तो और भी आफत है, है ना? तो बस आज मैंने सोचा हुआ है अपना जो किचन है वो मुझे क्लीन करना है। ये मेरा छोटा सा नॉन मॉड्यूलर किचन है। तो चलिए फिर सफाई स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर मैंने ऊपर की स्लैब में से जितने भी मेरे कंटेनर थे और जो मैंने मैट बिछाया हुआ था वो मैंने सारा निकाल लिया है और सारे के सारे कंटेनर देखिए इस तरीके से मैंने नीचे रख ली है। तो सबसे पहले मैं अपने जो है वॉल क्लीन करूँगी, क्योंकि जो वॉल है ना, वैसे तो ये मैं डेली जब झाड़ू लगाती हूँ ना तो एक एक हाथ ज़रूर इसमें मारती रहती हूँ, क्योंकि जाले वगैरह तो सभी को पता है कि जाले वगैरह घर में नहीं होने चाहिए, तो वो अच्छे नहीं होते हैं। तो ऊपर मैंने वॉल पे अच्छे से झाड़ू मार लिया है और जो स्लैब है ऊपर की उसको भी मैंने झाड़ लिया है। अब साथ में ये जो मैट है ना इसको मैं क्लीन कर लूँगी, क्योंकि वही है ना किचन में जो गंदगी होती है ना, डस्ट होती है और थोड़ा थोड़ा सा एक ऑयल आता है किचन में, है ना, जो एक चिपचिपाहट सी देता है। तो इससे ये मैट जो है थोड़ा सा गंदा हो गया था, तो इसे मैं क्लीन कर लूँगी। और हाँ, वैसे मैंने चिमनी लगवाई है, अब मुझे काफ़ी टाइम हो गया चिमनी लगवाए हुए। तो मैंने ये चीज़ देखी है कि चिमनी लगाने के बाद ना जो जो मलाई जैसी जो मैं बता रही हूँ ना आपको, चिकनाहट होती है, वो थोड़ी कम हो गई है। हाँ, बंद नहीं बोलूँगी, बिल्कुल बंद नहीं हुई है, लेकिन कम हो गई है। तो बस यहाँ पे मैंने लगाया हुआ एक मनी प्लांट, थोड़ा सा प्लांट अच्छा लगता है ना किचन में, तो इसको भी मैं जो ये बॉक्स है ना इसको भी क्लीन करके अच्छे से साफ़ पानी भर के इसे भी मैं लगा दे रही हूँ। तो किचन क्लीनिंग ऐसी चीज़ है ना कि आप तभी के तभी सडनली आप उसे क्लीन करने के लिए बैठेंगे ना तो आपको ये बहुत भारी पड़ेगी, बहुत भारी। तो मेरा जो सीन है ना, मैं ये करती हूँ, और लोग आप लोग क्या करते हैं ये खैर मुझे नहीं पता है। बस ये है कि मेरा जो रूटीन है या जो मैं काम करती हूँ, मैं एक ही बार में पूरा किचन लेके नहीं बैठती हूँ, क्योंकि अगर मुझे आज किचन क्लीन करना है ना तो इसकी मैं तैयारी जो प्रीवियस डे होता है ना, जो लास्ट डे होता है, मैं उससे ही स्टार्ट कर देती हूँ। क्योंकि एक पूरे किचन को अगर आप एक दिन में करने बैठोगे ना तो ये पॉसिबल नहीं हो पाएगा, है ना, होता है ना। तो फिर मैं जो पिछला दिन है ना उसी से ही तैयारियाँ स्टार्ट कर देती हूँ। काफ़ी चीज़ें जो धोने वाली होती हैं वो धो देती हूँ, जैसे नीचे का पूरा क्लीन करना, ये सभी कुछ। तो अभी मैं यहाँ पर सबसे पहले सारे कंटेनर धो ले रही हूँ, क्योंकि अंदर से अभी नहीं धो रही हूँ क्योंकि काफ़ी सामान है उनके अंदर, और अंदर से कंटेनर ना मैं तभी धोती हूँ जब मुझे रिफ़िल करना होता है। तो यहाँ पे ये मैंने देखिए बता रही हूँ मैं, ये कंटेनर मैंने धो दिए हैं और जो बाकी पीछे वाले हैं वो रह रहे हैं।
तो मैट मैंने बाहर सुखाने रख दिया है, जब वो सूख जाएगा तो मैं इसमें बिछा दूँगी। और वही है ना, देखिए होता है ना किचन क्लीनिंग का काम हो रहा है और खाना भी वहीं पे बनना है। तो अभी यहाँ पे दोपहर का टाइम है तो मैंने नॉर्मली सी यहाँ पर नमकीन चावल या खिचड़ी जो भी बोल सकते हो वो मैंने रख दिया है, क्योंकि अगर मैं उसमें खाना बनाने में टाइम लगाऊँगी तो और ज़्यादा टाइम यहाँ पर मेरा हो जाएगा। तो यहाँ पर मैंने मैट लगाने से पहले ना न्यूज़पेपर लगा दिया है सेल्फ में और उसके ऊपर अब ये मैट मैं बिछा दूँगी। और जो भी मैंने जो मेरे कंटेनर वगैरह है ना जो सूख गए हैं, जो मैंने धोए थे, उनको एक साफ़ सूखे कपड़े से पोंछ के मैं वापस लगा दूँगी। तो एक ही बारे में अगर आप सोचोगे किचन का काम हो सकता है तो मेरे ख्याल से तो नहीं हो सकता, और मैं भी ऐसे नहीं करती हूँ। मैं भी जो है इसकी तैयारी पहले से ही स्टार्ट कर देती हूँ। तो ये जो मेरा स्पाइस रैक है ना, सच में इसको धोना भी बहुत बड़ा टास्क होता है, तो इसलिए इसे मैंने अभी पोज दिया है बस। और ये देखिए यहाँ पे मैंने ऊपर जो है अपना सामान सेट कर दिया है। तो नॉन मॉड्यूलर किचन है मेरा, इसमें थोड़ी सी दिक्कत भी आती है क्योंकि कोई सेल्फ वगैरह नहीं होते हैं हर किसी चीज़ के। तो यहाँ पे ये देखिए जो ऑयल कंटेनर है और जो उसके नीचे का है वो मैंने साफ़ कर लिया था सुबह जब मैंने बर्तन धोए थे। और ये जो ट्रॉली है ना, इसको भी मैंने पिछले दिन में वॉश कर लिया था। और ये भी मैंने जो स्टैंड है ना नाइफ़ वगैरह का, ये भी मैंने सुबह वॉश कर लिया था। और ये देखिए ये मैंने एक डीआईवाई बनाया है आटे की थैली को रीयूज़ करके। आप प्लेलिस्ट में जाके मेरी स्टिचिंग में देख सकते हो। तो ये बहुत काम का है। यहाँ पे मैं जो भी है अपनी सिलेंडर की स्लिप वगैरह, नोट शीट वगैरह जो मुझे किचन में चाहिए होता है ना, वो मैं इसी में रखती हूँ। तो ये बहुत काम की चीज़ है। अगर आप चाहेंगे तो मेरी प्लेलिस्ट में जाके आप इसका वीडियो देख सकते हैं। तो बस यहाँ पर ऊपर की तो सफाई हो चुकी है, अब मैं कर रही हूँ नीचे की सफाई। तो मैंने यहाँ पर डिश वॉश ही लिया है और टाइल्स और जो काउंटर टॉप है वो मैं साथ के साथ सोप से भी करूँगी और फिर उसके बाद गीले कपड़े से ना, गीला कपड़ा बार बार धो धो के इसको मैं अच्छे से साफ़ कर लूँगी। तो ये देखिए जो स्टैंड है और ये सब चीज़ें हैं, ये मैंने पहले धो ली हैं तो मुझे कितना फ़ायदा मिला हुआ है, नहीं तो मुझे ये सब भी अभी धोना होता। तो जो ये चूल्हा है ये मैंने सुबेरे ही आज पूरा अच्छे से ना सोप वगैरह से क्लीन किया था। और जो ये चकला बेलन है और उसका बास्केट है ये भी मैंने मॉर्निंग में कर लिया था। तो वही चीज़ मैं कह रही हूँ ना कि हर चीज़ को काम को करने के लिए ना थोड़ी सी प्लानिंग लेके चलनी पड़ती है, तभी वो चीज़ हमारी बहुत अच्छे से होती है। तो वही मेरी प्लानिंग होती है कि अगर आप किचन क्लीनिंग करने चले हो तो उनकी चीज़ों को पिछले दिन से ही करते चले जाइए, या फिर उस समय नहीं कर पाते हैं तो कुछ चीज़ों को छोड़ दीजिए जो कि आप अगले दिन करो। मतलब मैं तो ये करती हूँ, आप क्या करते हैं ज़रूर बताइएगा कि पूरा किचन क्या आप एक ही दिन में क्लीन कर देते हैं सारी चीज़ें? मुझे तो लगता है थोड़ा मुश्किल होता है।
तो उस साइड की मैंने टाइल्स वगैरह और काउंटर टॉप क्लीन कर लिया है और अब यहाँ का भी कर लिया है। तो ये जो नीचे के कॉर्नर्स होते हैं ना, इनको भी हमें नहीं भूलना चाहिए, क्योंकि जब भी हम काउंटर टॉप साफ़ करते हैं ना तो ये सारी चीज़ें कॉर्नर में इकट्ठी हो जाती हैं, जो इनके एजेस होते हैं ना काउंटर टॉप के। तो बस ये सब यहाँ का मेरा क्लीन हो गया है। बस अब हैं कुछ बर्तन जो कि होते हैं ना, जो छोटे-छोटे हमारे पास टिफ़िन होते हैं, तो वो मैंने पीछे की साइड रखे हुए थे ऊपर स्लैब में, तो वो थोड़े से चिकनाहट उनमें हो गई थी। तो जो नीचे के ड्रम वगैरह हैं ये सब मैंने सारा का सारा सुबह ही क्लीन कर लिया था और लगा लिया मैंने झाड़ू और उसके बाद लगा दिया है पोछा। पोछा जो कि मैंने आपको नहीं दिखाया है। तो देखिए अब मैंने लंच बनाया है इस बीच में, जो कि लाजमी है कि थोड़ा हल्का फुल्का ही बनाना पड़ेगा क्योंकि मैं भी किचन क्लीन कर रही हूँ। तो इस तरीके से देखिए मेरा पूरा जो किचन है वो क्लीन हो चुका है। चिमनी मुझे साफ़ करनी है, इसको मैं अगले दिन लूँगी क्योंकि एक ही दिन में सारी चीज़ें नहीं हो सकती हैं। तो ये देखिए हो गया है मेरा किचन क्लीन। कैसा लग रहा है बताइएगा ज़रूर। तो चलिए फिर इसी के साथ ही मैं अपनी वीडियो का एंड करती हूँ। वीडियो अगर आपको पसंद आई है तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब प्लीज़ ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye, take care, love you all. Like and subscribe please don't forget. Bye.